हाय, आज हम बनाएंगे soya chunks यानी कि soya nuggets यानी कि soya vadi की रेसिपी। आपने शायद कई बार soya vadi की रेसिपी बनाए होंगे। आज मैं इसे थोड़ा अलग तरीके से बनाने वाली हूँ और आप इस तरीके से एक बार soya nuggets की रेसिपी बनाकर देखिए, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। ये रेसिपी एक परफेक्ट side dish है हर एक चीज़ के साथ। पूरी, पराठा, रोटी, चावल, पुलाव और घी राइस सभी के साथ बहुत ही अच्छा लगने वाला है। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस तरह की रेसिपी मिलती रहे। और आपके अपने चैनल salt and turmeric को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ दिए गए बेल बटन को दबा दीजिएगा ताकि आपको मेरी अपकमिंग न्यू वीडियोस मिलती रहे। तो बिना स्किप किए ये वीडियो को देखते रहिए और जल्द से जल्द घर पे बना के सबको खुश कर दीजिए। तो चलिए देख लेते हैं आज की रेसिपी, soya vadi की रेसिपी थोड़े यूनिक स्टाइल में मेरे तरीके से। हेलो दोस्तों, salt and turmeric channel में आप सभी का स्वागत है। ये देखिए, मैंने एक कटोरी में काफ़ी सारा baby potatoes ले लिया है। आपके पास ना हो तो आप नॉर्मल जो आलू आते हैं उसको भी बड़ा-बड़ा काट के ले सकते हैं। आज हम इसका पील उतारेंगे नहीं, यानी कि इसके छिलके को उतारेंगे नहीं, इसी के साथ हम रेसिपी बनाने वाले हैं। ये जो दाग आप देख रहे हैं वो सब दाग ही है, वो निकल नहीं रहा है, पर वो गंदगी नहीं है। आप इसको स्क्रबर से एक बार अच्छे से धो लीजिएगा। और ये जो पील है इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा होता है, इसीलिए आज हम इसको इस तरीके से बनाने वाले हैं। आप एक बार इसको पील के साथ बना के देखिए, बहुत अच्छा लगने वाला है। और मैंने इसे स्क्यूअर के साथ पियर्स कर लिया है ताकि इसके अंदर अच्छे से मसाले का टेस्ट घुसे और जल्दी से जल्दी ये पक जाए। ये देखिए, मैंने soya nuggets लिया हुआ है और इसको मैंने सोक करके रखा था नमक वाले पानी में, और ये अब सोक हो गया है। तो मैं इसको निचोड़ निचोड़ के धोऊंगी क्योंकि ये भी फैक्ट्री से बन के आता है, तो ये उतना काफ़ी हाइजीनिकली कहीं कहीं पे बनता नहीं है, तो इसलिए हमें इसको इस तरीके से निचोड़ निचोड़ के धो लेना बहुत ज़रूरी है। तो लास्ट में हम इसको ऐसे ही पूरा निचोड़ के इसका पानी निकाल के बिल्कुल ड्राई यूज़ करेंगे, ठीक है। तो देखिए, अभी हम एक कढ़ाई ले लिए हैं। कढ़ाई में हम तेल डाल देंगे। मेरे घर पे मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल यूज़ होता है, पर आपके घर में जो भी तेल यूज़ हो आप वही यूज़ करना। और तेल गरम होने के बाद हम इसमें आलू डाल देंगे और उसी के साथ नमक, हल्दी और लाल मिर्च का powder हम डाल देंगे और उसी के साथ मीडियम फ्लेम में हम इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए, ये पका हुआ आलू नहीं है, क्योंकि इसका पील अभी तक लगा हुआ है, हम उसी के साथ पकाएंगे, इसीलिए हम इसको बॉईल नहीं करेंगे। इसका ऊपर का छिलका अच्छे से फ्राई होना चाहिए, नहीं तो ये अच्छा टेस्ट नहीं करेगा, इसीलिए हमने इसको पहले से बॉईल नहीं किया है। तो हम इसको थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे। हाँ, कवर करने से क्या होगा, बाहर से ये फ्राई होगा और अंदर से थोड़ा सा पकेगा। तो हमने पहले इसको दो दो तीन मिनट के लिए कवर करके पकाया था। इसका बाहर का छिलका थोड़ा सा फ्राई हो गया है। अभी हमें इसको अंदर से भी पकाना है, इसीलिए हम थोड़ा पानी डाल के इसको कवर कर देंगे। तब तक इन द मीन टाइम हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया है, जीरा पाउडर लिया है, ये है हल्दी और हाफ चम्मच चीनी ज़रूर डालना है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। और काफ़ी सारा ये पाउडर वाला हींग मैंने ले लिया। अगर आप प्योर वाला जो स्टोन टाइप का जो आ, हींग आता है वो अगर यूज़ कर रहे हैं, थोड़ा सा कम डालिए और उसको तेल के ऊपर ही डालिए। तो हम उसको थोड़ा पानी डाल के घोल के रख देंगे फूलने के लिए। तब तक हम देख लेंगे हमारा आलू। तो देखिए, हमने जो पानी डाला था वो अभी तक पूरा यूज़ नहीं हुआ है, फिर भी हम उसको खोल के देख लिए थे, वो ठीक से पका नहीं था, इसलिए हमने और एक बार इसको कवर कर दिया था लो फ्लेम में। तो ये सब कुछ जब भी हम कवर करेंगे लो फ्लेम में करेंगे, क्योंकि जब हम कवर कर रहे हैं ना तो सब्जी को हम अंदर से पकाने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। तो देखिए, हमारा जो आलू है वो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट पक चुका है। देखिए, अंदर से पूरा नहीं पका है, सेवेंटी परसेंट पक चुका है और ऊपर से हम इसको थोड़ा सा हिला लेंगे। इस तरह से लाल लाल हो जाने तक इसको हम फ्राई करेंगे। तो अभी हम निकाल लेते हैं, जबकि ये लाल लाल से फ्राई हो गए हैं। ऊपर का जो पील है वो बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है और उसका खुशबू बहुत अच्छा निकल रहा है। उसी तेल में मैं डाल दूंगी तेज पत्ता, दो लौंग और दो दालचीनी और ये थोड़ा बहुत जीरा। आपको चाहिए तो आप थोड़ा बहुत और तेल डाल सकते हैं, पर मुझे लग रहा है ये काफ़ी है। अभी मैं डाल दूंगी टोमेटो का पेस्ट, यानी कि tomato puree आपको जो चाहिए, और ये है हरी मिर्च और अदरक का कूटा हुआ पेस्ट। तो आप एक साथ भी तीनों को पीस के डाल सकते हैं, पर मैंने थोड़ा अलग किया था क्योंकि कूटे हुए चीज़ का टेस्ट थोड़ा सा अलग होता है। अभी देखिए, हम इसमें जो आ, मसाले हमने सोक करके रखे हुए थे वो भी हम डाल देंगे। ये पूरे चीज़ को हम मीडियम फ्लेम में पकाएंगे। तो इसको पकाते पकाते हमारा एम होगा कि ये अच्छे से भून जाए ये हमारा मसाला, और ये ऑयल छोड़ दे। ये अपना तेल बिल्कुल छोड़ दे तब तक हमें इसको पकाना है। और मसाला अच्छे से भूने, वही एक सीक्रेट होता है कोई भी रेसिपी का अच्छा टेस्ट करने का। तो आप मसाले को बहुत अच्छे से भूनें ताकि हमारा मसाला बहुत अच्छे से फ्राई हो जाए। अगर हमारा मसाला कच्चा रहे तो हमारा रेसिपी बिल्कुल अच्छा टेस्ट नहीं करता है। तो अभी हमने पानी डाल दिया है और इसमें बॉईल आने के लिए हमने ढक दिया था। ढकने से जल्दी से जल्दी बॉईल आना शुरू हो जाता है। तो बॉईल आने के बाद हम इसमें आलू डाल देंगे। तो आलू अभी भी थोड़ा बहुत कच्चा है तो हम इसको थोड़ा सा कवर करके फिर से पकाएंगे। और देखिए अंदर से भी ये अच्छे से नरम हो गया है। जितना बचा था ये मतलब सेवेंटी परसेंट पका था तो हमने इसको अभी हंड्रेड परसेंट पका लिया है। इसके अंदर मसाला भी घुस चुका है। याद है ना आपको कि हमने इसको पियर्स किया था अंदर से, तो अंदर भी इसका मसाला अच्छे से घुस गया है। अभी देखिए हमने soya chunks डाल दिया है और ये है मटर जो मैंने सोख के रखा हुआ था और इसको मैंने नमक और हींग से हींग के साथ मैंने इसको बॉईल कर लिया था जब तक कि ये मतलब प्रेस करने लायक ना हो जाए तब तक इसको बॉईल करना है। आपको तीन से तीन से चार सीटी इसमें लगाना पड़ेगा। ये सब कुछ डाल के हम इसको थोड़ा सा मिलाने के बाद फिर से कवर करके हम इसको पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे ताकि इसका पूरा फ्लेवर और इसका पूरा जो टेस्ट है वो सभी के साथ अच्छे से घुल मिल जाए और अंदर घुस जाए। आपको लग रहा होगा कि सब कुछ तो पका हुआ है तो पाँच से सात मिनट क्यों करना है, क्यों पकाना है फिर से, कि इसका जो अरोमा है, इसका जो फ्लेवर है, सब कुछ अच्छे से, बहुत अच्छे से पूरे सब्जी में इसको फैल जाना चाहिए। इसीलिए कवर करके हम बिना कवर किए नहीं तो इसका पूरा अरोमा निकल जाएगा। तो ये हम पकाएंगे। और ये देखिए ये है हम बंगाली लोगों का bhaja masala, जिसमें है जीरा, धनिया, लाल मिर्च और खड़े कुछ गरम मसाले। ये सब कुछ हम भूनते हैं और इसको हम powder बना लेते हैं। तो इस मसाले को हम लास्ट में डालेंगे बिल्कुल, क्योंकि ये ऑलरेडी फ्राई किया हुआ मसाला है, रोस्टेड मसाला है, तो इसको हमने डाल के एक बार मिला दिया है। और अभी मैं अपना गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी। और यहाँ देखिए मैंने थोड़ा सा ghee डाल दिया है लास्ट में और कुछ धनिए का पत्ता, और अच्छे से इसको हम मिला देंगे। मिलाने के बाद इसको हम कवर कर देंगे अराउंड थ्री टू फोर मिनट्स, ताकि इसका अरोमा अच्छे से इन्फ्यूज़ हो जाए पूरे रेसिपी में।
तो ये देखिए हमारी रेसिपी बिल्कुल रेडी हो चुकी है, soya nuggets और बे, baby potato की रेसिपी। और देखिए ये जो हमने आ, मटर डाला है ना, तो आप इसे ज़रूर डालिए, इसी से इसका टेस्ट बिल्कुल अलग हो जाएगा। और जो bhaja masala भी हमने डाला था लास्ट में, उसको भी आप बना के डालने की कोशिश कीजिए। मैंने पूरा ingredients डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है और वहाँ पे भी सबटाइटल्स में भी लिखा हुआ है, तो आपको सारा ingredients मिल जाएगा। पूरे चीज़ को आप रोस्ट कीजिए और ठंडा होने के बाद उसको powder बना के रख लीजिए। आप कोई भी चाट में भी उसको डाल सकते हैं। लास्ट में उस रोस्टेड मसाले का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो एक बार आप घर पे इसको बनाइए। देखिए कच्चे मटर के साथ ना इसका टेस्ट अलग होगा और इसके साथ अलग होगा। तो वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं और एक न्यू रेसिपी के साथ।